अबे क्या देख रहा है भाई वो देखो क्या आइटम है तेरे से वो लड़की क्या उसका कुट्ता तक नहीं पटेगा चल निकलते हैं यहाँ से ये क्या कर रहा है तू भाई लड़की का स्केज बना रहो छोड़ वो कागज और चल मेरे साथ बड़ा आया स्केज बना के लड़की पटाएगा वाउ ये तो मेरी पेंटिंग है ये मजनु कहाँ चला गया बच्चो बताओ आपने ड्रॉइंग क्लास क्यों जॉइन किया सर चितरकला के माध्यम से मैं अपने विचारों को पूरी दुनिया में फेलाना चाता हूँ वाउ और तुम प्रश सर जिन्दगी चार दिन की और उसमें भी 40 घंटे चूतिया करता रहता है सर वो मजनु जो अपने बड़े पे गुबबारे के जगह कॉंडम फुला के लगाता है उसका नुन्नु जैसा मूँ देखकर फेस्बुक तक ने बयान करके रखा है उसे लॉंडिया पड़ गई और मुझ में क्या कमी है सर मेरे निपल बड़े है भालू जैसी शकल है मेरी जंगल में मुझ से मचलिया पकड़ता हूँ मैं नई प्रॉब्लेम क्या है लड़की हो की पहले सोचा बाइक खरीदने से लड़की पटेगी क्योंकि अंदर फिल्टर ही नहीं बचा इतना सब कुछ करने के बाद अब लड़की छोड़ो मेरी बिल्ली तक भाव नहीं दीती मेरे को और साले मजनु को एक पेंटिंग से लड़की पड़ गई सर आप वो पेंटिंग देखोगे ना आख में मसाला डालकर टिक टॉक पर रोने से पट जाती है लड़कीया रोज शामको में कॉलेज के कटे पर गिटार लेकर गाना गाताओ लड़कीया भाव तक नहीं देती उल्टा कुछ लोग छुट्टा देकर चले जाते और भेंके टके से सड़ी हुई पेंटिंग दिखाकर कॉलेज की सबसे बड़ी आइटेम बॉम पढ़ गई सर माजातर गोट्या कापड़ो तुन भाहर पढ़न गया लट सर क्या? मेरी गोटिया भाग गई सर आपको मतलब की पढ़िये पहले पेंटिंग सिखाओ कल कॉलेज जाकर में सबसे पहले वो हिस्ट्री की मिस गीता का पेंटिंग मनाऊँगा अब अब नागू तुम बताओ तुमने ड्रोइंग क्लास क्यों जॉइन किया? आरे तु टीचर बोला बोसरी का मैं शाहिरी की दुकान बंद कर तेरे सवाल शुरू कर दे पेंटिंग वरना मार दूंगा तेरी गांड तो हे गाईज अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक छोको नए हो तो सस्क्राइब छोको और आप भी जाकर ड्रोइंग क्लास जॉइन कर लो मैं आपको फिर मिलूँगा एक नहीं वीडियो में किसी नहीं टॉपे के साथ सब सक के लिए अलविदा